दोस्तों, एक बार एक आदमी मेले में गुब्बारे बेच रहा था। उसके पास लाल, पीले, हरे, नीले बहुत से रंग के गुब्बारे थे। बच्चे जैसे ही गुब्बारों को देखते बड़े खुश हो जाते। बच्चे बड़े शौक से उसके गुब्बारों को खरीदते थे। जैसे ही उस आदमी की बिक्री कम होने लगती, वो हीलियम से भरा हुआ एक गुब्बारा हवा में उड़ा देता था। बच्चे जैसे ही उस उड़ते हुए गुब्बारे को देखते, वैसे ही उसके जैसे गुब्बारे को खरीदने के लिए पहुंच जाते थे, जिससे फिर उसकी बिक्री बढ़ जाती थी। वो हर बार ऐसा ही करता था। एक दिन एक बच्चे ने उससे पूछा कि अंकल, अगर आप काले रंग के गुब्बारे को हवा में उड़ाओगे तो क्या वो भी ऊपर उड़ेगा? उस बच्चे की ये बात उस गुब्बारे बेचने वाले आदमी के मन को छू गई। उसने उस बच्चे से कहा कि बेटा, गुब्बारा अपने रंग की वजह से हवा में नहीं उड़ता है, बल्कि उसके अंदर जो चीज़ भरी हुई होती है उसकी वजह से उड़ता है। दोस्तों, ये छोटी सी कहानी हमें बहुत बड़ी शिक्षा देती है। हम सबकी ज़िंदगी में भी यही नियम लागू होता है। हमारी अंदरूनी शख्सियत ही है जिसकी वजह से हमारा नज़रिया बनता है और हमारा नज़रिया ही हमें कामयाबी की ओर लेकर जाता है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एक सर्वे के अकॉर्डिंग 85% जॉब्स और प्रमोशंस हमें हमारे Attitude की वजह से मिलते हैं, जबकि सिर्फ 15% हमें नॉलेज, डेटा और फैक्ट्स के बेस पे मिलते हैं। अब आप सोचिए कि जो चीज़ें हमारी कामयाबी में सिर्फ 15% के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, हम सारा फोकस उस पर कर रहे हैं और उसे नज़रअंदाज कर रहे हैं जो हमारी सक्सेस के लिए 85% रिस्पॉन्सिबल है। हमारा नज़रिया ही सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, चाहे आप किसी भी फील्ड में हो। नेगेटिव Attitude के साथ आप सक्सेस हासिल नहीं कर सकते। अगर आप सफलता की बुलंदियों को छूना चाहते हो तो आपको अपना नज़रिया सकारात्मक रखना होगा। हर चीज़ में पॉजिटिविटी ढूंढनी होगी, जीतने का जज्बा रखना होगा, जुनून रखना होगा और आपकी यही शख्सियत आपको कामयाबी की ओर लेकर जाएगी। जो इंसान हर समय हर चीज़ में नेगेटिविटी ढूंढता रहता है, हर चीज़ को नकारात्मक दृष्टि के साथ में देखता है, वो इंसान ज़िंदगी में सफलता तक कभी नहीं पहुंच सकता है। क्योंकि एक नेगेटिव मन के साथ में आप कभी भी कोई भी पॉजिटिव काम नहीं कर सकते हो और उसके अलावा आपको कभी भी कोई भी पॉजिटिव रिजल्ट उसके अलावा नहीं मिल सकता है। तो आपको एक चीज़ का ध्यान हमेशा रखना चाहिए कि आपको अपना जो नज़रिया है वो हमेशा पॉजिटिव रखना है। हर चीज़ के लिए आपको पॉजिटिव सोचना है, पॉजिटिव रहना है, पॉजिटिव लोगों के साथ में आपको अपना समय बिताना है। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आप अपना समय किन लोगों के साथ में बिताते हो, किन विचारों के साथ में बिताते हो, किस सोच के साथ में आप अपना समय बिताते हो। क्योंकि जिस सोच के साथ में, जिन विचारों के साथ में, जिन लोगों के साथ में आप अपना सबसे अधिक समय बिताओगे, वही आपकी ज़िंदगी में आपके अंदर झलकेगा, वही परछाई, वही आपका स्वरूप, वही आपको आपके लक्ष्य तक लेकर जाएगा। अगर आप नेगेटिव विचारों के साथ में रहोगे तो आपको धीरे-धीरे नेगेटिविटी अपनी ओर और ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी और आप एक ऐसे इंसान बन जाओगे जो पॉजिटिविटी से कोसों दूर रहेगा।
तो एक बात का हमेशा ध्यान रखिए, पॉजिटिव रहिए, दूसरों को भी पॉजिटिव कीजिए। हर चीज़ में कुछ ना कुछ अच्छाई ज़रूर होती है, हर सिचुएशन में कुछ ना कुछ अच्छाई ज़रूर है। दोस्तों, ये सारी बातें मैंने आपको बताई हैं शिव खेड़ा द्वारा लिखी गई बेहतरीन बुक यू कैन विन से। ऐसी ही बुक्स की नॉलेज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।